असलाम अलेकूम दोस्तो आज की वीडियो में हम सौधी रफ की तीन बड़ी और एहम खबरे जो हैं वो आप तो हम दोस्तो के साथ सेर करने वाले हैं पहली खबर दोस्तो कोरोना के हावाले से जबकि दूसरी खबर जो है वो जवाजात के हावाले से जबकि तीसरी जो खबर है वो भी बहुत ज़्यादा आहम है तो अगर आप सौधीरम में रहते हैं सौधीरम के हालास से बाखबर रहना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप सु 24 गंटे के अंदर 1877 नए करोना वारिस के केस जो है वो रिकोर्ड किये गए हैं जबकि टोटल 85,261 केस अब तक सुधरम में रिकोर्ड किये जा चुके हैं उन्होंने कहा है कि पिछले 24 गंटे के अंदर 23 नए लोगों की मौत भी हुई है जबकि टोटल मनने वालों की 3561 करोना वारिस के मरीज जो है वो ठीक हुए है तो यहाँ पर मासाला जो रिकोर्ड है वो काफी अच्छी की गई है कि 3561 लोग जो है वो पिछले 24 गंटे के अंदर ठीक हुए हैं जबकि टोटल 62,442 लोग अब तक सुधरम में करोना वारिस के मरीज जो है वो ठीक हो चुक मक्कम कर्मा 161, दमाम 110, मदिना मनुरा 95, अल्हुफू 55, अल्जुबेल 50, खोबर 33, जहरान 31, बुरैदा 25, ताइफ 22, कतीफ 21, अल्मदा 18, अल्मुबरज 18, हाइल 17, खुलेस 13, सफवा 10, नजरान 8, अल्खर्ज 8, अल्बहा 7, अल्लेस 7, जाजान 7, सोडी 6, तो यहां पर बाकी सिटी में 6, 4, 5, 3, 2, 2, 1, एकिंग मरीज जो हैं, वो रिकोड किये गए हैं, दोस्तों अगली खबर यह है कि सौदी महिकमे जवजात ने कहा है कि मुलक भर में जवजात की जो ओफिसें हैं वो खोल दी गई हैं, लेकिन मक्का सहर में जवजात की ओफिस ज जो है, वो बिलकुल तैयार हैं, लेकिन ओफिस आने से पहले उनको टाइम और वक्त जो है, वो लेना पड़ेगा, यानि कि आपको जवजात से टाइम और वक्त लेना पड़ेगा, किस दिन आपको जाना है, किस वक्त जाना है, वो आपको जवजात से परमिसन लेनी पड़ यानि कि पैसे की जो लेंदेन है वो अफसेर के जरीये जो है वो आरलाइन करें किसी भी एमर्जेंसी हालत में जो है वो महिक में जवाजात के ओफिस से जो है वो कॉंटेक कर सकते हैं जबकि डिपार्टमेंट की तरफ से कहा गया है कि आललाईन लेंदेनिंग में कोई कठनाई होने पर अफसेर से भी जबजास से जो है वो कॉंटेक्ट कर किया जा सकता है। कि अफसेर के जरीये भी जवजास से जो है वो कोंटेक यहां पर किया सकता है अगर अफसेर के जरीये मसला जो है वो नहीं बनता है तो उसके बाद आप जो है वो डारिक पासपोर्ट ओफिस जो है वो जाकर भी जवजास से बाच्चित कर सकते हैं तो यहाँ पर जो दोस्तों पुछते थे कि भाई साओधी जवाजात का जो ओफिस है वो कब तक खुलेगा तो यहाँ पर साओधी जवाजात का जो ओफिस है वो खुल चुका है और जो लोग का काम हो गए रहा है वो जाकर जवाजात ओफिस जो है वो करा सकते हैं कोसिस करें कि अफसेर के जरिये जो है वो अपना काम को अंजाम दे दे अगर नहीं होता है तो फिर वो जबाजा तो फिर जो है वो जा सकते हैं दोस्तों अगली खपर यह है कि जिसके सुबा में एक नियूज आप तौम दोस्तों के साथ से रिकिया थी जिसमे मैंने आप तौम दोस्तों बदादा था कि सौधी मिनिश्टी आफ इंटेरियर की तरफ से एक नया इलाउंसमेंट किया गया है जिसके मताबिक अगर अगर वो जुर्माना किया जाएगा तो यहाँ पर आपको उदच लेंगी एक दो दोस्तों के मेरे पास मेसज आये हैं जिनको ये जुर्माना जो है वो किया जा चुका है वो बकाला गयते सामाल लेने के लिए और जब जाथ उनको रास्ते में मिल गया और उनका एकामा लिया और आपको जवाजाद देख लेती है तो एक हजार रियल का आपके उपर जुर्माना करेगी और यह जुर्माना जो है वो आपको ही अदा करना पड़ेगा यहाँ पर आपकी कमपनी या आपका कफिल जो है यह जुर्माना आपका जो है वो अदा नहीं करने वाला है क्योंकि यह पर बार बार मैं इसलिए आप तुमाँ दोस्तों से कहना चाहता हूँ कि इस वीडियो को जादा जादा सेर करें अपने दोस्तों से कहें कि बाहर निकलें तो मास का इस्तिमाल जरूर करें ने तो फिर आपको काफी जादा प्रोब्लम हो सकती है